नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको हेपेटाइटिस बी को ठीक करने के लिए कुछ घरेलू तरीकों के बारे में बताएंगे। हेपेटाइटिस बी लीवर में होने वाला एक रोग है जो हेपेटाइटिस बी वायरस के कारण फैलता है। यह एक घातक बीमारी है जिसका लंबे समय तक पता नहीं चल पाता है। यह संक्रमित व्यक्ति के खून के संपर्क में आने से फैलता है। लंबे समय तक इस बीमारी का पता न चलने पर सिरोसिस या लीवर कैंसर के कारण व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। यह बीमारी असुरक्षित यौन संबंध बनाने, संक्रमित मांस से उसके गर्भ में पल रहे बच्चे में, संक्रमित सुई, रेजर और दूषित खून से संक्रमित उपकरण से टैटू बनवाने से फैलती है। इसके कुछ सामान्य लक्षण माइल्ड फ्लू, सिर दर्द, हल्का पेट दर्द, जी मिचलाना, भूख नहीं लगना, शरीर में दर्द और थकान आदि होते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम आपको कुछ ऐसे घरेलू उपचारों के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अपनाकर आप इस बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। नीम हेपेटाइटिस बी के इलाज में बहुत ही उपयोगी उपायों में से एक माना जाता है। इसका मुख्य कारण है कि इसमें कई तरह के वायरस विरोधी घटक मौजूद होते हैं। हेपेटाइटिस बी होने पर नीम की पत्तियों का रस शहद में मिलाकर पीना चाहिए। हल्दी anti inflammatory, antioxidants, anti microbial प्रभाव वाली तथा बढ़े हुए यकृत नलियाओं को हटाने वाली होती है। हेपेटाइटिस बी में इससे बने दूध या पानी मिलाकर इसका सेवन करने से हेपेटाइटिस बी का उपचार किया जा सकता है। मुलैठी पाउडर और शहद हमारे लीवर को बहुत ही फायदा पहुंचाती है। एक बड़ा चम्मच मुलैठी पाउडर में दो चम्मच शहद मिलाकर प्रतिदिन खाइए। हेपेटाइटिस के उपचार में यह भी बहुत ही फायदेमंद माना जाता है। आंवला विटामिन सी से भरपूर होता है जो लीवर को हर तरह से फायदा पहुंचाता है। ऐसे में कच्चे आंवले को छोटे-छोटे टुकड़ों में काटकर इसे सलाद में मिलाकर आप खा सकते हैं या आप इसे पीसकर दही में मिलाकर रायता भी बना सकते हैं। इसके अलावा जूस व चटनी के रूप में भी इसे आप खा सकते हैं।
मूली के हरे पत्ते इसमें बहुत ही लाभदायक होते हैं। मूली के रस में भी इतनी ताकत होती है कि यह खून और लीवर से अत्यधिक बिलीरुबिन को निकाल पाता है। पीलिया या हेपेटाइटिस में रोगी को दिन में दो से तीन ग्लास मूली का रस ज़रूर पीना चाहिए या फिर इसके पत्ते पीसकर उनका रस निकालकर व छानकर ज़रूर पीना चाहिए। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।